सो नमस्कार और स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का IAS point के daily current affair analysis session के एक अत्यंत इंपॉर्टेंट सेशन में। और बात करें आज के टॉपिक की, तो आज का हमारा टॉपिक जो है इतिहास में दर्ज होने वाला है, अर्थात अयोध्या निर्माण, जो कि आप सभी देख पा रहे होंगे कि लगभग इसके अंतर्गत 500 सालों तक, लगभग 500 सालों के बैकग्राउंड को कवर किया जाएगा और उस 500 सालों के इतिहास के बाद जो घटनाएँ आज के समय में घटी हैं उनको सन्निहित करते हुए इस सेशन को कंप्लीट कराया जाएगा। बात करें आज के टाइटल का, तो आज का हमारा टाइटल आप सभी देख पा रहे होंगे अयोध्या निर्माण। यानी इस टॉपिक का अयोध्या निर्माण रखने का भी अपना एक प्रमुख रीजन है, क्योंकि आप सभी जानते होंगे कि अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि पर श्री राम जी का मंदिर का निर्माण जो कार्य है वो भी प्रारंभ हो प्रारंभ हो गया है। तो उस मंदिर निर्माण के साथ ही अयोध्या का भी निर्माण हो जाएगा और अयोध्या के निर्माण से ही संपूर्ण भारत का भी निर्माण अपने एक नई और प्रगतिशील पथ पर अग्रसर होगा। तो इसीलिए इस टॉपिक का नाम अयोध्या निर्माण ही रखा गया है। सबसे पहले देखते हैं इसकी पृष्ठभूमि को। यानी हम जानते हैं कि पिछले वर्ष यानी कि नवंबर 2019 को अयोध्या में राम जन्मभूमि और बाबरी मस्जिद विवाद पर सुप्रीम कोर्ट ने अपना ऐतिहासिक निर्णय सुनाया, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने विवादित जमीन पर रामलला विराजमान का हक माना और फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने दो दशमलव सात सात एकड़ की विवादित जमीन रामलला न्यास को देने का ऐलान किया था, जिसमें chief justice Gogoi, justice S A Bobde, justice D Y Chandrachud, justice Ashok Bhushan, justice S Abdul Nazeer की पीठ ने स्पष्ट किया था कि मंदिर का मंदिर को अहम स्थान पर ही बनाया जाए। तो ये रहे इसके पृष्ठभूमि संबंधित। और हम जानते हैं कि आज ही के दिन यानी कि 5 अगस्त इसी निर्णय के अकॉर्डिंग 2020, 5 अगस्त 2020 को श्री राम जन्मभूमि पूजन की प्रक्रिया भी संपन्न हुई हमारे माननीय यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी के सानिध्य में। अब देखते हैं, सबसे पहले एक नज़र डालते हैं अयोध्या Ram mandir के इतिहास पे। तो यदि हम बात करें राम जन्मभूमि विवाद का जो संक्षिप्त इतिहास है वो कुछ इस प्रकार है कि 1526 ईस्वी में बाबर इब्राहिम लोदी से जंग लड़ने भारत आया था। दो साल बाद 1528 में बाबर के सूबेदार, जिसका नाम था मीर बाकी, ने अयोध्या में एक मस्जिद बनवाई और तीन सौ तीन सौ तीस साल बाद यानी कि अठारह सौ अट्ठावन में इस मस्जिद को लेकर विवाद शुरू हुआ। यानी कि अयोध्या में जब उसने भारत में आक्रमण किया बाबर, तो उसके बाद उसके ही सेनापति जिसका नाम था मीर बाकी, उसने बाबर अपने मालिक के नाम से ही एक बाबरी मस्जिद का निर्माण कराया और उसी मस्जिद को लेकर 330 साल यानी कि लगभग अठारह सौ अट्ठावन में ये विवाद उत्पन्न शुरू उत्पन्न होता है। लेकिन इससे पहले भी यदि हम पढ़ेंगे कि अठारह सौ तिरपन में हिंदू और मुसलमानों के बीच इस ज़मीन को लेकर सबसे पहला विवाद हुआ था। तो ये टॉपिक आप याद रख सकते हैं कि जो इस मंदिर को लेकर, इस ज़मीन को लेकर सबसे पहला विवाद हुआ था तो वो हुआ था अठारह सौ तिरपन में और हिंसात्मक विवाद हुआ लगभग अठारह सौ अट्ठावन में।
बात करें अठारह सौ उनसठ में ब्रिटिश सरकार ने तारों की एक बाड़ खड़ी करके विवादित भूमि के आंतरिक और बाहरी परिसर में मुस्लिमों और हिंदुओं को अलग अलग प्रार्थना करने की इजाज़त दे दी। तत्पश्चात अठारह सौ पचासी में यह मामला पहली बार अदालत पहुँचा अठारह सौ पचासी में, और महंत रघुवीर दास ने फैज़ाबाद कोर्ट से बाबरी मस्जिद के पास ही राम मंदिर निर्माण की इजाज़त मांगी। इसके बाद सबसे पहले 1949 में 1949 के अंदर के हिस्से में भगवान श्री राम की मूर्ति रखी गई और तनाव को बढ़ता देख सरकार ने इसे गेट में, इसके गेट पर ताला लगवा दिया। यानी उनचास में मूर्ति रखने के बाद तनाव दोनों पक्षों में बढ़ गया। इसके बाद एक फरवरी उन्नीस सौ छियासी को फैजाबाद जिला न्यायाधीश ने विवादित स्थल पर हिंदुओं को पूजा की इजाज़त दे दी और ताले को दोबारा खोल दिया गया, जिसके बाद नाराज़ मुस्लिमों ने विरोध, इसके विरोध में बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी का गठन किया और जून उन्नीस सौ नवासी को भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी ने वीएचपी की औपचारिक समर्थन देना शुरू करके मंदिर आंदोलन को, मंदिर के आंदोलन को नया रूप दिया, नया जीवन दिया। और उसके बाद एक जुलाई उन्नीस सौ नवासी को भगवान रामलला विराजमान नाम से पांचवा मुकदमा भी दाखिल किया गया और 25 सितंबर 1990 को बीजेपी अध्यक्ष लाल कृष्ण आडवाणी ने आडवाणी ने गुजरात के सोमनाथ से उत्तर प्रदेश के अयोध्या तक रथ यात्रा शुरू की, जिसमें अनेक प्रकार की सांप्रदायिक हिंसा भी देखने को मिला। इसके बाद 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को हजारों की संख्या में कार सेवकों ने अयोध्या पहुंचकर ढांचे को ढा दिया। इसके बाद सांप्रदायिक दंगे हुए, जिसमें लगभग 2000 से अधिक लोगों की मृत्यु हुई और जल्दीबाजी में उसी वक्त एक अस्थायी राम मंदिर भी बनाया गया। इसके बाद 16 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को लिब्राहन आयोग गठित किया गया और आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश एम एस लिब्राहन को आयोग का अध्यक्ष बनाया गया और इन्हीं के सानिध्य में लिब्राहन आयोग भी गठित किया गया। इसके बाद 1993 में केंद्र ने विवादित विवादित इलाके के आसपास सड़सठ दशमलव सात एकड़ इलाके को अपने कब्जे में ले लिया। तत्पश्चात 2010 में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने टू रेशियो वन से फैसला दिया और विवादित स्थल को सुन्नी वक्फ बोर्ड, निर्मोही अखाड़ा और रामलला के बीच तीन हिस्सों में बराबर बांट दिया। इसके बाद अगले ही साल 9 मई 2011 को सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले को रोक लगा दी, रोक दिया। इसके बाद 21 मार्च 2017 को सुप्रीम कोर्ट ने आपसी सहमति से विवाद सुलझाने की बात भी कही, लेकिन ऐसा कुछ संभव ना हो सका। तत्पश्चात 6 अगस्त 2019 मामले में मध्यस्थता से कोई नतीजा नहीं निकल सका, जिसके बाद 6 अगस्त से सुप्रीम कोर्ट में अयोध्या मामले की रोजाना सुनवाई शुरू हो गई और 16 अक्टूबर 2019 को सुप्रीम कोर्ट में मामले की सुनवाई पूरी हुई, जिसमें 9 नवंबर 2019 को ये जो कि एक ऐतिहासिक तारीख है, सुप्रीम कोर्ट ने विवादित ज़मीन पर रामलला विराजमान को विराजमान का हक माना, यानी 9 नवंबर को जो सुनवाई हुई दो हज़ार उन्नीस यानी पिछले साल को, उसी में रामलला विराजमान का ही हक माना गया और मंदिर के पक्ष में फैसला सुनाया गया। अब समझते हैं इस मंदिर के निर्माण और इससे जुड़े कुछ प्रमुख तथ्यों को। तो बात करें रामायण के मुताबिक अयोध्या की स्थापना मनु ने की थी। अयोध्या हिंदुओं के सात पवित्र स्थलों में से एक है, जिसमें अयोध्या, मथुरा, हरिद्वार, काशी, कांची, अवंतिका और द्वारिका भी शामिल है। अब बात करें मंदिर के प्रस्तावित मॉडल के मुताबिक, यह जो मंदिर है दो दशमलव सात पाँच लाख घन मीटर भूभाग पर बनने वाला Ram mandir दो मंजिल का, दो मंजिला होगा और इस मंदिर की टोटल लंबाई 270 फुट, चौड़ाई 140 फुट और ऊंचाई 128 फुट होगी। बात करें कि 330 बीम और दोनों मंजिलों पर 106, 106 यानी कुल 212 खंभों वाले मंदिर में पाँच दरवाजे होंगे और ये दरवाजे मंदिर के पाँच हिस्सों यानी कि गर्भगृह, कौली, रंग मंडप, नृत्य मंडप और सिंह द्वार में लगाए जाएँगे। ये जो फैक्ट है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद Ram mandir का जो डिजाइन है तैयार करने वाले कौन है शिल्पकार, उनका नाम है चंद्रकार सोमपुरा। इन्होंने बताया कि यह मंदिर जो है नागर शैली के आधार पर बनाया जाएगा। और हम यहाँ से हमें एक क्वेश्चन उत्पन्न होता है कि नागर शैली क्या है, तो हम नीचे दिए गए एस्पेक्ट में समझेंगे कि नागर शैली आखिर है क्या। तो यदि बात करें नागर शैली की, तो नागर शैली उत्तर भारतीय हिंदू स्थापत्य कला की तीन में से एक शैली है। वास्तुशास्त्र के अनुसार नागर शैली के मंदिरों की पहचान आधार से लेकर सर्वोच्च अंश तक इसका चतुष्कोण होना है और इस मंदिर के सबसे ऊपर शिखर होता है, जिस रेखा शिखर जिसे रेखा शिखर भी कहते हैं। मंदिर में दो भवन, गर्भगृह और मंडप भी होते हैं। गर्भगृह ऊंचा और मंडप छोटा होता है। गर्भगृह के ऊपर घंटाघर बनी बनी होती है, जिसमें मंदिर की ऊंचाई और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। बात करें कि नागर शैली में निर्माण कराए कुछ प्रमुख मंदिर, तो वो है खजुराहो का कंदरिया महादेव मंदिर, भुवनेश्वर का लिंगराज मंदिर, पुरी का जगन्नाथ मंदिर, कोणार्क का सूर्य मंदिर और राजस्थान का दिलवाड़ा जैन मंदिर और गुजरात का जो प्रमुख प्रसिद्ध सोमनाथ मंदिर, इसी शैली के कुछ प्रमुख उदाहरण हैं। अब समझते हैं इस मंदिर से निर्माण होने वाले कुछ प्रमुख लाभों को। तो बात करें लाभ की, तो इसमें स्थानीय अर्थव्यवस्था बढ़ेगी, स्थानीय लोगों के लिए रोजगार के लिए अवसर सृजित होंगे और टूरिज्म को एक बढ़ावा मिलेगा तथा टूरिज्म की एक नई दिशा भी प्राप्त होगी। बात करें मंदिर बनने से यहाँ कई होटल्स बनेंगे तथा कई लोगों के लिए बड़े निवेश की योजना भी बनेगी और कई लोग बड़े निवेश की योजना बना भी रहे हैं। बात करें Ram mandir बनने से अयोध्या की सूरत में भी बदलाव देखने को मिलेगा और अर्थशास्त्रियों के द्वारा यह भी दावा किया जा रहा है कि हैप्पीनेस इंडेक्स भी बेहतर होगा, खुशी का भी माहौल वहाँ पे अत्यंत क्रिएट होगा। मंदिर निर्माण से आर्थिक विकास होगा और लोगों को रोजगार मिलेगा। अब कुछ प्रमुख फैक्ट जो कि स्टीव जॉब्स, Facebook के संस्थापक मार्क जुकरबर्ग और अन्य लोगों के द्वारा दिया गया, तो Facebook के जो संस्थापक हैं मार्क जुकरबर्ग, इन्होंने ये कहा कि हिंदू मंदिरों को मन की शांति और क्रिएटिविटी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है, क्योंकि वहाँ जाने से मन को अत्यंत शांति मिलती है। इसी के तहत वे उत्तराखंड में रहे भी हैं।
फूलमाला प्रसाद के साथ नए होटल, सड़कें, टैक्सी सहित दैनिक जरूरतों की खपत बढ़ेगी। और डॉक्टर आर ए एल अवध विश्वविद्यालय के विश्व प्रोफेसर मनोज दीक्षित ने कहा कि भगवान वेंकटेश्वर का मंदिर का प्रबंधन देखने वाला तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम ट्रस्ट तीन अस्पताल, आठ विश्वविद्यालय व कॉलेज का संचालन करता है। तीर्थयात्रियों के लिए बस सेवाएं, भोजन और आवास सहित विभिन्न सेवाएं प्रदान करता है। इस मंदिर के द्वारा इतने कार्य संचालित होते हैं। और हम सबसे प्रमुख मंदिर जो कि हम जानते हैं श्री वैष्णो माता श्राइन बोर्ड भी वो शिक्षा, सामाजिक और आर्थिक विकास की सामाजिक जिम्मेदारियों को पूरा करते हुए सुपर स्पेशलिटी कैंसर हॉस्पिटल और टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी को भी वो उसके द्वारा स्थापित किया जा गया है। और shrine board spirituality growth centre Shri Vidya Sanskrit Gurukul केंद्र का निर्माण भी इसी के अंतर्गत करवाया गया है। तो दीक्षित के द्वारा इन सभी क्रियाओं को देखने के बाद ये अनुमान लगाया जा रहा है कि आने वाले समय में यह सब अयोध्या में भी संभव होगा और अयोध्या के निर्माण से इसकी भी दिशा और दशा में परिवर्तन होगा। तो आज के लिए इतना ही। ये रहे संपूर्ण जानकारी हमारे अयोध्या Ram mandir से संबंधित। तो उम्मीद है कि आपको ये पसंद आया होगा और डेली ऐसे ही डेली बेसिस पे इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट को प्राप्त करने के लिए आप हमारे बेस्ट व्हाट्सएप ग्रुप और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, अगले दिन फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।